जम्मू कश्मीर से धारा 370 हटाने के बाद अब मोदी सरकार ने पूरे देश में CAA कानून लगाने का ऐतिहासिक फैसला किया है, जिस पर बात करने के लिए इस वक्त हमारे साथ योगी सरकार के मंत्री JPS राठौर साहब मौजूद हैं, उनसे हम बात करेंगे। सर, एक बड़ा फैसला हुआ, इसे किस तरह देखते हैं, कितना असर पड़ेगा?
सबसे पहले तो ये CAA एक्ट बनाने के लिए देश के यशस्वी प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी, गृह मंत्री माननीय amit shah जी समेत सभी सांसदों का, राज्यसभा, लोकसभा और इस देश की जनता का मैं आभार करना चाहता हूं कि उन्होंने माननीय प्रधानमंत्री जी को इतना मजबूत करने का काम किया है कि वो इतने साहसिक फैसले कर पा रहे हैं। और माननीय प्रधानमंत्री जी लगातार जो पीड़ित है, वंचित है, दलित है, गरीब है, उसकी चिंता करने का काम कर रहे हैं। इससे पूर्व की सरकारों में प्रधानमंत्री देश के होते थे, वो कहते थे इस देश के संसाधनों पर पहला हक मुसलमानों का है। क्या ऐसा उनको बोलना चाहिए? इस देश के संसाधनों पर पहला हक गरीबों का है, वंचितों का है, दलितों का है, महिलाओं का है। और जो लोग आके विदेशों से और यहां पर उनके हक को छीनने का काम करते हैं और उसको ठीक करते हुए माननीय प्रधानमंत्री जी ने ऐसे शरणार्थी जो 31 दिसंबर 2014 से पहले यहां पर आए और वो पीड़ित थे, वहां पर उनको उनके अधिकारों का दमन किया गया पाकिस्तान में, अफगानिस्तान में, बांग्लादेश में, ऐसे हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, पारसी और ईसाई सभी धर्मों को उन्होंने लिया है। तो इस तरह से किसी प्रकार का भेदभाव नहीं किया गया। और जहां तक रही बात की मुसलमानों की इसमें क्यों नहीं शामिल किया गया, तो उन्हीं से तो पीड़ित थे, उन्हीं से पीड़ित होकर तो बेचारे यहां पर आए। तो जो पीड़ित करने वाला व्यक्ति था, पता चला वो भी साथ में चला आता, वो कहता है चलो तुमको वहां भारत में भी देखेंगे, तो इसलिए उनको इस उससे दूर रखा गया।
लेकिन सर, इस कानून के बाद विपक्ष जो है वो भारतीय जनता पार्टी पर, मोदी सरकार पर धार्मिक भावना के आधार पर भेदभाव करने का आरोप लगा रहा है। वो कह रहे हैं कि सरकार पूरी तरह से विफल रही, इसलिए इस तरह के कानून लाए गए हैं।
देखिए, ये CAA एक्ट को, बिल को लाने का काम कब हुआ? जब हमारी 2019 में सरकार बनी, तत्काल बाद CAA को, बिल को लाने का काम किया गया। उस पर पूरी व्यापक चर्चा लोकसभा में हुई, राज्यसभा में हुई, पूरा विमर्श इस देश में चला और सबकी सहमति के बाद ही यहां पर ये कानून बनने का काम हुआ। और लगभग साढ़े चार साल चर्चा के बाद आज ये कानून का अमली जामा बनकर हमारे लोगों के ऊपर लागू होने का काम हुआ है और संविधान में इसको अपना स्थान मिला है। इसके लिए देश की राष्ट्रपति महामहिम द्रौपदी मुर्मू को भी मैं आभार व्यक्त करना चाहता हूं कि उन्हों, उन्होंने बिना समय गंवाए सही समय पर ये कानून बनाकर इस देश की जनता को दिया है और इस देश के जितने भी शरणार्थी भाई हैं, मुझे लगता है कि वो उनको आज के दिन बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहेंगे।
एक अंतिम सवाल, क्योंकि ये सर जब कानून आया था 2019 में तो बड़े स्तर पर पूर्वोत्तर राज्यों के साथ पूरे देश में विरोध हुआ था, ऐसे में अब कानून लागू हो चुका है तो शांति व्यवस्था के लिए क्या कदम उठाए?
देखिए, इसमें किसी को किसी प्रकार का विरोध का एक स्वर नहीं बोलना चाहिए। अगर जो लोग इस कानून का विरोध करते हैं तो समझ लीजिए वो पीड़ितों के विरोधी हैं, वो गरीबों के विरोधी हैं, वो वंचितों के विरोधी हैं। जो कोई हमारी संस्कृति रही है कि कोई व्यक्ति शरणार्थी बनकर आता है तो हम उसको गले लगाते हैं, तो हमारी संस्कृति के विरोधी हैं, हमारी सभ्यता के विरोधी हैं। ऐसे विरोधियों को जवाब देने के लिए देश की जनता तैयार है और 2024 में उनको करारा जवाब मिलना तय है।
तो जैसा कि आपने सुना, ये थे योगी सरकार के मंत्री JPS राठौर, जिनका कहना है कि भले ही इस कानून का विरोध किया जा रहा हो, लेकिन हकीकत यही है कि जो भारतीय संस्कृति रही है कि शरणार्थी को शरण देने का, वो काम आज मोदी सरकार ने किया है। और ऐसे में उत्तर प्रदेश में, में न सिर्फ बल्कि सभी जगह पर शांति व्यवस्था कायम रहे, इसके लिए भी पुख्ता कदम उठाए गए हैं। कैमरामैन उपेंद्र यादव के साथ राजीव प्रताप सिंह, News18 लखनऊ।